हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन बच्चों के लिए जो नीट का एग्जाम देने जा रहे हैं इस ईयर, यानी कि neet 2023 में अपीयर होने जा रहे हैं, कि will the NEET cut off marks skyrocket in this year. अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं बच्चों, क्योंकि जो नीट का एग्जाम है 2023 में जो होने वाला है, आप सभी लोगों को पता है बेटा, उसके लिए एप्लीकेशंस आ चुके हैं ऑलरेडी कितने, 21 लैक्स, ठीक है। तो मोर देन 21 लैक्स बच्चे हैं जो आप लोगों के साथ में अपीयर करने वाले हैं नीट के एग्जाम में, राइट। अब जितने ज्यादा एप्लीकेंट्स होते हैं, चांसेस होते हैं उतने ही ज्यादा कट ऑफ के इंक्रीज होने के। लेकिन मैं ये कह रहा हूं बेटा कि नीट की जो कट ऑफ है वो बहुत ज्यादा अफेक्टेड नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, जो टारगेट कर रहे हैं बेटा 650 प्लस मार्क्स, ठीक है, उनकी संख्या आपको लगभग 2 लाख के आसपास ही मिलेगी। जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं और जो टारगेट कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उनके आ ही गए हैं 650 प्लस मार्क्स, राइट, नहीं नहीं, वो तैयारी कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं और टारगेट कर रहे हैं 600 से प्लस मान लो या 650 प्लस मान लो, राइट। तो लगभग आपका जो कंपटीशन है ऊपर के 2 लाख बच्चों से ही है। मेजरली इस साल बहुत ज़्यादा फॉर्म भरने का बेटा अ, एक जो <clears throat> अ, कारण है वो ये भी है कि नीट की बहुत ज़्यादा लहर इंक्रीज हुई है। प्रीवियस ईयर्स में आपने देखा होगा 18 अ, लाख बच्चे अ, लास्ट ईयर्स में बैठे हैं नीट के एग्जाम के लिए, उसके पहले 15 लाख, तो ये धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है। हो सकता है आने वाले टाइम में और इंक्रीज कर जाए, लेकिन कट ऑफ में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आया, बहुत ज्यादा मैं बोल रहा हूं डिफरेंस नहीं आया है, राइट। उसका एक कारण यह भी है कि लेवल ऑफ डिफिकल्टी जो है बेटा एग्जाम का, वो धीरे धीरे इंक्रीज कर दिया गया है, है ना। ऐसा नहीं कि एकदम से इंक्रीज किया गया है, बट हाँ, जैसे जैसे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ रहे हैं, लेवल ऑफ डिफिकल्टी जो है बेटा पेपर का, नीट के एग्जाम का, वो भी धीरे धीरे इंक्रीज करता जा रहा है, राइट। तो कट ऑफ मोर ओवर उसी नंबर के आसपास जा रही है। आप मार्क्स वर्सेस, अ, रैंक का प्रीवियस ईयर का एनालिसिस देखेंगे तो धीरे धीरे जो, अ, मार्क्स वर्सेस रैंक का, अ, एनालिसिस है उसमें भी आपको पता चलेगा कि जो, अ, रैंक है, अ, वो पहले जितने मार्क्स पे आती थी अब वो रैंक उससे ज़्यादा मार्क्स पे आ रही है। इसका एक रीज़न भी है कि अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज आप लोगों के पास बहुत अच्छी है, ऑनलाइन आप लोग पढ़ सकते हैं, छूटी हुई क्लासेस को देख सकते हैं, एक गिवन टाइम में, अ, अच्छे से आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। और दूसरा ये कि बच्चों ने एफर्ट्स भी अच्छे मारे, इसमें ऑब्वियसली बच्चों को भी पॉइंट जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि अवेलेबिलिटी होने से सभी बच्चों के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, बच्चों ने एफर्ट्स भी बहुत अच्छे मारे। हाँ, जो प्रीवियस ईयर में जो आपकी रैंक आती थी, है ना, उससे ज्यादा मार्क्स आपको शायद हो सकता है इस साल लेके आने पड़े सेम रैंक लाने के लिए। समझ गए मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? प्रीवियस ईयर में जो आपकी रैंक आती थी उससे ज्यादा मार्क्स आपको हो सकता है इन ईयर्स में, इस ईयर में, या फिर हो सकता है आने वाले ईयर में अगर इससे भी ज्यादा एप्लीकेंट आए तो ज्यादा मार्क्स आपको लाने पड़े। तो धीरे धीरे ही इंक्रीज कर रहा है, ऐसा नहीं है कि एकदम से स्काई रॉकेट हो जाएगा, राइट। इसलिए मैंने पहले इसमें टैग डाल दिया स्काई रॉकेट के, एकदम से कुछ नहीं बढ़ेगा, आपको टेंशन नहीं लेनी है एग्जाम के लिए बिल्कुल भी कि भाई इतने सारे एप्लीकेंट हो गए, मेरी तो टेस्ट में 650 आ रहे हैं, पता नहीं 650 पे मेरी कितनी रैंक आएगी। प्रीवियस ईयर में लेट से मेरी रैंक एक्स नंबर आ रही थी, अब तो एक्स से भी कम आएगी क्योंकि सर तो बोल रहे हैं कि इस बार तो स्काई रॉकेट हो जाएंगे मार्क्स, राइट। तो ऐसा नहीं होगा। मार्क्स जो है बेटा वो आपके डिफिकल्टी लेवल पे डिपेंड करते हैं एग्जाम के, और जैसे जैसे नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स बढ़ते जाते हैं धीरे धीरे, स्लाइटली बोल रहा हूं मैं इस चीज को, स्लाइटली लेवल ऑफ डिफिकल्टी जो है एग्जाम का वो भी इंक्रीज होता है, जिससे कहीं ना कहीं जो रैंक है वो ऑन एन एवरेज उसी मार्क के आसपास रहती है जो आपके प्रीवियस ईयर्स में रहे, राइट। थोड़ा बहुत इंक्रीज देखने को मिल सकता है 10 से 12 नंबर का, और हाँ ये आप एक्सपेक्ट भी कर सकते हो इस ईयर में। और आने वाले ईयर में क्योंकि नीट की अब एक लहर सी चल गई है, नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स हर साल 2 से 3 लाख बढ़ ही रहे हैं, हो सकता है आने वाले ईयर में और भी ज्यादा एप्लीकेंट्स क्या करें, अप्लाई करें। तो कोशिश पूरी कीजिए कि आपकी इस साल तैयारी बहुत अच्छे से हो और आप टारगेट जो भी अपना बना के चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग टेस्ट में मार्क्स लेकर आ रहे हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो बेटा आप सभी लोगों को करके ही जाने हैं, बहुत अच्छे से कर लेने हैं। टाइम बहुत कम होता है आपके पास पेपर में, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप कैसे टाइम को मैनेज करते हो ये भी आप लोगों को सीख लेना है। बेटर होगा आप इसी ईयर में अपना जो ड्रीम मेडिकल कॉलेज है उसे ले लें, क्योंकि नेक्स्ट ईयर हू नोज कि बहुत ज्यादा एप्लीकेंट्स हो जाएं। क्योंकि प्रीवियस ईयर जब पेपर हुआ 18 लाख बच्चों ने दिया, अब देखो वही सेम बच्चे जिन्होंने ड्रॉप लिया होगा इस 21 लाख वाले पूल में आ गए। इस बार भी नहीं हो तो आगे हो सकता हो 25 लाख वाले पूल में चले जाए। तो कंपटीशन डे बाय डे बढ़ता जा रहा है, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपका जो कट ऑफ है वो बहुत ज्यादा स्काई रॉकेट कर जाएगा। हाँ, इससे हम एक चीज का अनुमान लगा सकते हैं कि लेवल ऑफ डिफिकल्टी जो है एग्जाम का वो स्लाइटली हमें ऊपर देखने को मिल सकता है। अगर आपको नीट की क्लासेस चाहिए बेटा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.